सिगाराम, 4 अप्रील, 24 तो शामसाने 7 बजे से, खुचरात और पंचाब के बीच में मैच हैं दोनों ही टीमों के प्लियर्स के लिए टैरो कार्ट्स क्या कहते हैं, शेक्षे देख लेते हैं कार्ट्स तो यहां पे देखिए, एनर्जी शू कर सकते हैं चाहे जोतिश हो, चाहे कार्ट्स हो, चाहे जो भी माध्यम हो, वो किसी भी सिचुईशन के बारे में आपको पहले से बता सकता है कि हाँ, ऐसा काम हो सकता है, लेकिन करना तो उनी विक्तियों को है वो काम, जिसके लिए बताया जा रहा है अब कल के मैच में दिल्ली की तो क्या शानदार हार हुई है, उसके लिए क्या कहा जा सकता है खेर बात करते हैं आज की, तो आज है कुचरात और पंजाब के बीच में मैच, चार तारिक का मैच है, शाम सारे साथ बजे से सबसे पहले हम देखनेते हैं कुचरात की टीम से फृद्यमान शाह रिद्यमान शाह का प्रदर्शन हमें अच्छा दीखने को मिल सकता है, ये कार्ड्स पॉसिटिव और थोड़ा सा नेकिटिव, दोनों कर्डिशन्स शू करता हैं, क्योंकि यहाँ पे जो चीजें हैं, वो जो कार्ड्स की एनरजी है, उसके अकॉर्डिंग, रिद्यमान शा इतने अवेर शायद ना रहें, जितना हम सोचते हैं, क्योंकि यह एनरजी यहाँ पे यह बता रही है, कि लापरवाही उनसे हो सकती है, बागे प्रदर्शन अपनी तरफ से वो अच्छा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन उनसे कही न कहीं चूक हो सकती है, कहीं न कहीं है, नहीं हो रहा है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है, तो यह सब चीजें क्या दर्शाती है, कि यह जो एनरजी है, वो लापरवाही दर्शाती है, ओवर्रोल एनरजी अच्छी है, कि हो सकता है, उनका प्रदर्शन अच्छा देखने को मिले, पर कहीं न कहीं कोई न कोई मिस stakes हो भी सकती है, शुभमंगिल, शुभमंगिल के लिए टारो कार्ट का कहते हैं, चलिए रिख लिपे हैं, चार तरीक का मैच है, शुभमंगिल, एबरेज, साइन सुदर्शन, वेरी गुट, डी मिलर, वेरी गुट, मिलर के लिए भी यहां बहुत अच्छी एनर्जी है, वो अपने टीम के लिए कुछ बहतर करते हुए यहां दिखाई दे रहे हैं, वी शंकर, गुट, शंकर के एनर्जी भी अच्छी है, ए अमरजई, आमरजईगर के जो प्रेयर है, एबरेज, आर तेवतिया, तेवतिया, एबरेज, रशिद खान, गुट, यु यादव, गुट, एस जोंसन, जोंसन, एवरेज, आर शाइं कि शूर, आर शाइं कि शूर, वेरी गुट, वेरी गुट, वेरी वेरी गुट, एम्शर्मा, ओकी, गुट, दर्शन नलकंदे, दर्शन, दर्शन जो बॉलर है, हमें के लिए टैरो कार्ट्स क्या कहते हैं, चलिए वेरी गुट, दर्शन के लिए तो कार्ट में बहुत अच्छी और पॉसिटिव एनरजी शूर्गी है, तो इस तरीके से हमने जीटी की टीम में देखा बहुत जादा कोई नेगेटिविटी यहां पे नहीं आई है, एवरिज और ठीक, अच्छी गुट एनरजी शूर्गी है टैरो कार्ट्स के दरफ से तो, बाकी तो जो प्लेयर्स पे हैं कि वो क्या करते हैं, अगर गलतियां ना करें और ध्यान दे के खेलेंगे तो शायद अच्छा और बहतर प्रदर्शन कर सकेंगे, और अगर गलतियां करते हैं बार बार में तो फिर उसका तो कुछ कोई कहीं नहीं सकता ना, प्लेयर्स अगर गलती करता हैं तो फिर कोई क्या कर सकता है, आगे अब हम देख लेते हैं, पंजाब की टीम से, जी शर्मा, चार ता पीसी हैं, वेरी गूड, लेडी लग उनके साथ हैं और बहुत अच्छी एनरजी सीह के लिए यहां आई है, शिखर धवन, वेरी गूड, खिंग अन्द क्वीन, वाव, मतलब दोनों ही कार्ट्स बहुत अच्छे हैं, शिखर धवन के लिए भी काफी अच्छी और इनरजी यहां शोग हुई है, बैस्टो, चीफ बैस्टो, ओके ठीक है, एवरेज परदर्शन देखने को मिल सकता है उनका, रासू, वेरी गूड, साम करन, करन, एवरेज, लियाम लेडिंग स्टॉर्न, गुड, सी वॉक्स, वॉक्स के लिए टारोकाट्स के लिए शशांक C है, शशांक C है, नेगेटिव, शशांक C है के लिए तो कार्ड दे नेगेटिव एनरजी शोगी है, EC है और सदीप C है, अगैं नेगेटिव कार्ड, की रबाड़ा, रबाड़ा, ओके, ठीक है, स्ट्रगल करते वे दिखाई, देंगे विकेट के लिए काफे और ये खाते में आ भी जाए तो average जैसी energy है बहुत जादा positive नहीं है बहुत negativity भी नहीं है लेकिन struggle दिखाई दे रहा है तो struggle में फिर हम average energy ही count करते हैं H पटेल very good he will play very good R चहर good और H बरार बरार के लिए भी बहुत अच्छी energy है good तो इस तरीके से हमने देखा कि पंचाब की टीम के लिए एक दो negative cards आएं हैं बाकी थोड़ा positive cards भी काफी अच्छे हैं और average energy के भी एक दो card हैं लेकिन positive card यहां पे ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं तो देखे cards ने तो जो energy show की है वो ही हमने आप से share की है बाकी totally players पे होता है कि वो इस energy में खेलते हैं या नहीं खेलते हैं players अगर mistakes नहीं करते हैं तो वो इसी energy में खेलते हुए हमें दिखाई देते हैं आएधाई जड़की तो जड़की तेते हैं